नमस्कार प्रभू की किर्प्या में आप सभी का स्वागत है आप सब कैसे हैं हमें कॉमेंट बॉक्स में बताएं यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूले तो चलिए आज हम बात करेंगे जगनात हंदिर से से आरम होती है यहे रत्यात्रा पूरी का प्रधान परवे है इसमें भाग लेने के लिए लाग की संख्या में श्रद्धालू पहुचते हैं इस रत्यात्रा में बगवान जगतनात भाई बालभद्र और बहन सुबद्रा की प्रतिमाओं को तीन अलग-अलग दिव्वे रत पर नगर भ्रमन कराया जाता है रत्यात्रा मुख्य मंदिर से शुरू होकर दो किलो मेटर दूर इस्थित गुडांची मंदिर पर समाप्त होती है जहां भगवान जगतनात साथ दिलों तक विश्राम करते हैं देश की धन्वान मंदिरों में से एक उडिसा का जगनात पू मंदिर के खजाने की चाबी गुम हो जाने की वज़े से ये मंदिर काफिर चर्चा में रहा था इस मंदिर में हर साल भगवान जगतनात की रत्यात्रा निकाली जाती है पहला भगवान जगतनात, बालभध और सुबद्रा के रत नारिव की लकडी से बनाए जाते हैं क्यूंकि ये लकडी हल्की होती है भगवान जगतनात के रत का रंग लाल और पीला होता है और यह अन्य रत्धों के अकार में भी बड़ा होता है यह रत बालबद और सुबद्रा के रत के पीछे होता है दूसरा, भगवान जगतनात के रत के कई नाम है जैसे गरोंदवज, कपीदवज, नंदीगोश, आदि इस रत के सार्थी का नाम दारूख है तीसरा, भगवान जगतनात के रत के घोड़े का नाम संख, बालहग, स्वेट अबंभरी दशाव है इनका रंग सफेध है, रत के रक्षत पक्षी राज गरुण है चौथा, भगवान जगतनात के रत पर हनमान जी और नर्सिंग का प्रतिक चिन है यह इस्तम रत की रक्षा का प्रतिक है पाचवा, रत की ध्वजा यानि जंडा त्री लोग बाहिनी क्या लाती है रत को जिस रस्ती से खीचा जाता है, वह संकचूर नाम से जानी जाती है चटा, भगवान जगतनात के रत में सोला भईय होते है उचाई साड़े तेरा मीटर होती है, लगबग 1100 मीटर कपड़ा रत को ढखने के लिए प्योग में लाया जाता है साथवा, बलराम जी के रत का नाम ताल्दवज है इनके रत पर महादेवी का प्रतिक चिन होता है रत के रक्षक वासुदे और सार्थी का नाम मताली है आठवा, सुबद्रा के रत का नाम देब दलन है इनके रत पर देवी दुरगा का प्रतिक होता है रत के रक्षक जै दुरगा वह सार्थी अर्जुन होते है 9. भगवान जगनात के रत के घोडे का रंग सफेद, सुभद्रा के रत के घोडे का रंग कौफी कलर का वबलराम जी के रत के घोडे का रंग नीला होता है दस्वा, भगवान जगननात के रत का शिकर लाल हरा, बलराम जी के रत का शिकर लाल पीला, बसुभद्रा जी के रत का शिकर लाल ग्रे रंका होता है एक ज्यारवा, भगवान जगननात के मंदिर में आज भी कई ऐसे चमतकारी होते हैं, जिसका जवाब बिज्ञान के पास भी नहीं है पुराणों के अनुसार जगननात मंदिर को धर्ति का बैखुंड माना गया है, क्योंकि भगवान श्रेक्रेश आज भी यहां साधे उपस्तित माने जाते हैं यह प्राचिन काल से यहां की सवर जन जाती के अराध्य देव हैं और ऐसा कहा जाता है कि इसी वज़े से यहां भगवान विश्ञु का रूप अन्य मंदिरों की अपेक्षा थोड़ा अलग नजर आता है बारवा, भगवान जगत्तात को समर्पित इस मंदिर का निर्मार दस्वी सताब्दी में हुआ था जिसे चार धामों में भी इस्थान प्राप्त है, ऐसी मानिता है कि मंदिर की चोकी पर लहराता दुज सदेव हवा के विपूरत दिसा में लहराता है दरसन ऐसा कहा जाता है कि यहां दिन के समय हवा समुद्र से जमीन की तरफ आती है और शान के समय इसके उल्टे दिशा में हवा वेती है मगर मंदिर का दवज इसके ठीक विपरित उल्टे दिशा में नहराता है क्यूंकि मंदिर में हवा दिन में समुन्द्र की और रात में मंदिर की तरफ वहती है इसके साथ ही मंदिर पर लगे शुदर्शन चक्र के दर्शन आप मंदिर परिसर में कहीं से भी खड़े होकर कर सकते हैं हर तरफ से चक्ष आपको अपने सामने ही लगा हुआ दिखेगा दोवच की छाया दिन के किसी भी समय जमीन पर नहीं पड़ती इसके अलावा ऐसा कहा जाता है कि मंदिर में प्रति दिन चाहे कितने भी शधालू दर्शन के लिए पहुचे मगर प्रशाद की मात्रा कभी घटी नहीं है हर समय पूरे साल के लिए भंदार भरा रहता है ऐसी माननता है कि भगवान जगतनात के प्रताप से यहां हजारों लोगों से लेकर लाखों लोगों तक को प्रति दिन भर पेट भूजन खिलाया जा सकता है चाहे शद्धालों की संख्या में कितनी भी ब्रद्धी हो जाए मंदिर के अंदर पकाय जाने वाला प्रशाद कभी कम नहीं होता चौद्वा यहां का प्रशाद भी अनोखी तरीके से पकाया जाता है दरसन प्रसाद पकाने के लिए साथ बरतन एक दूसरे पर रखे जाते हैं जिनने लकड़ी के चूले पर पकाया जाता है मगर बताया जाता है कि इस प्रकिरिया में सबसे उपर बरतन में रखी गई सामिकरी सबसे पहने पकती है और फिर धीरे नीचे के वर्तन में रखी सामिकरी पक्ती है यहां के विशाल रसुय में भगवान जगतनात को चढ़ाने वाले महाप्रशाद को बनाने के लिए 500 रसुया लगे रहते हैं जिनके लिए अलग से 300 सायोगी काम करते हैं यानि करीब 800 लोग मिलकर महाप्रशाद तयार करते हैं यह प्रशाद रूप में भगतों को गोपाल भूग बाटा जाता है इस मंदिर की एक और चमतकारी बात ये है कि मंदिर के अंदर प्रवेश करते ही आपको समुन्र की लहरों की ध्वनी नहीं सुनाई देगी भारत में किसी मंदिर का धवज हर दिन नहीं बदला जाता जगतनात का मंदिर ही एक ऐसा मात्र मंदिर है जिसका धवज हर दिन बदला जाता है हर दिन एक पुजारी को उचे गुम्मत पर चड़ा कर धवजा बदलना होता है जगतनात मंदिर की ऐसी मानिता है कि अगर एक दिन भी धवजा नहीं बदला जाएगा तो मंदिर 18 वर्षों के लिए बंद हो जाएगा सबसरवा जगतनाद पूरी की रत यात्रा की ही तरह भगवान जगतनाद को उनके जनम दिन के अपसर पर जेस उन्निमा के दिन मंदिर के अंदर से बाहर लेकर आया जाता है भगवान जगतनाद के भगतों के लिए ये काफी महत्पूर उत्सव होता है इस उत्सव में भगवान जगतनाद जी को सो भद्रा और बाल भद्र जी के साथ मंदिर के बाहर लाकर इस्तनान वेदी और पूरी परमपरिक तरीके से सुद्जल से भरकर एक सो आठ घड़ों से इस्तनान कराया जाता है इस्तनान कराने के बाद श्रधालों को दर्शन के लिए सजाया जाता है अठारवा भगवान जगतनाद जी को हर दिन चौसर प्रकार के भुग चड़ाये जाते है उन्निसवा पूरे शहर के किसी भी गोने से आपको जगतनाद जी के मंदिर का जंड़ा देखा जा सकता है इस मंदिर के उपर से किसी भी प्रकार का पक्षी नहीं उड़ता तो आप सबको ये वीडियो कैसी लगी हमें कॉमेंट बॉक्स में बताएं यदि आपने हमारे चैनल का अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूले तब तक के लिए जगतनाजी माराज की जैर